हेलो गुड मॉर्निंग तो आज हम लोग बनाएंगे फिजिक्स सब्जेक्ट क्लास टेंथ और क्वेश्चन नंबर टेंथ लघु उत्तरीय चैप्टर वन पहले चैप्टर का। क्वेश्चन है कि अवतल दर्पण में प्रमाणित करें कि F is equal to R by two, मतलब F is equal to R by two आपको ये प्रमाणित करना है। F is equal to R by two ये प्रूफ करके आपको दिखाना है। ये प्रूफ कैसे आप करके दिखाइएगा, सबसे बड़ी बात ये, एक हम अवतल दर्पण सबसे पहले बनाते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये देखिए, ये अवतल दर्पण हमने बनाया। अवतल दर्पण का ये मुख्य अक्ष हुआ, प्रधान अक्ष, ये हो गया ध्रुव, पी से ध्रुव। और देखिए यहाँ पे हो गया आपका एक होगा वक्रता केंद्र, उसके बाद फोकस। तो देखिए इसके ठीक पैरेलल एक रेखा आया, आने के बाद टकराया, एक आपतित किरण आई और आपतित किरण आकर टकरा गई अवतल दर्पण से। अवतल दर्पण है तो बाहर से कलई भी तो करेंगे हम लोग, ये कलई हमने कर दिया, ध्यान दीजिएगा, ये अवतल दर्पण को हमने कलई कर दिया, ये ध्रुव हो गया। अब यहाँ से ये आपतित किरण आई और आपतित किरण आएगी तो सीधे कहाँ जाएगी, ये फोकस से होकर निकल लेगी, फोकस से होकर निकल ली। उसके बाद देखिए यहाँ से आपको हम परावर्तन का दूसरा नियम पढ़ाए थे कि जैसे कि ये समतल दर्पण है, यहाँ से आपतित किरण आई, टकराई और टकराने के बाद फिर वापस चली गई, आपतित किरण चली गई, परावर्तित किरण चली गई, तो इसके बीच से एक अभिलंब जाएगा। तो देखिए यहीं से एक अभिलंब अब निकलेगा, ये अभिलंब हुआ और सॉरी ये अभिलंब जो है वक्रता केंद्र से होकर निकला। तो अभिलंब तो निकल गए। तो अभिलंब क्या होता है कि जिस आपतित किरण अभिलंब जिधर आता है, मतलब जिस डायरेक्शन में आता है और उसी डायरेक्शन फिर वापस चला जाता है। तो आपतित किरण आई, ये है आपतित किरण, ये हो, ये देखिए ये हो गया आपतित किरण, ये हो गया आपका परावर्तित किरण और ये हो गया हमारा अभिलंब। अभिलंब के बीच एक कोण यहाँ पे बना जो कि आपतन कोण है। ये आपतन कोण मानते हैं कि ये x हो गया और यहाँ पे एक कोण बनेगा जो कि होगा परावर्तन कोण। तो परावर्तन कोण को भी x ही लेके चलिए, क्योंकि नियम कहता है प्रकाश का परावर्तन का कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। अभी मैं समझा रहा हूं।
आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, ये आपको मैंने समझा दिया। तो ये अगर मान लीजिए कि 30 डिग्री 40 डिग्री ये हुआ तो ये भी 30 डिग्री 40 डिग्री ही होगा। ये हो गया हमारा वक्रता केंद्र। आप देख रहे हो ये क्या है, ये दोनों समांतर लाइन है, ये जो लाइन है और ये लाइन है समांतर है। ये आपतित किरण जो है प्रधान अक्ष क्या है, एकदम समांतर है। तो जब आप क्लास नाइन्थ में पढ़े होगे कि जब दो समांतर रेखा हो और इसमें एक तिरछी लाइन हम ले लेते हैं तो ये कोण इस कोण के बराबर होता है और उसको हम क्या बोलते हैं, एकांतर कोण। क्या बोलते हैं, एकांतर कोण। उसको हम क्या बोलते हैं, एकांतर कोण। मतलब ये कोण इस कोण के बराबर होता है। तो जैसे ये आपतित किरण एकदम समांतर है ये प्रधान अक्ष के, प्रधान अक्ष के प्रिंसिपल एक्सिस के, तो यहाँ पे जो x है वो यहाँ पे भी हो सकता है एकांतर कोण के अनुसार, एकांतर कोण के अनुसार यहाँ पे भी हो सकता है। अब इसका एक हम नाम पहले दे देते हैं ताकि हमें आगे सॉल्व करने में आसान होगा। ए ये हो गया बी, ए बी हो गया और यहाँ पे पी, ये सब नाम सही है। चलिए अब इसमें ध्यान दीजिएगा जरा, ये आप अब कह सकते हैं कि ए बी क्या है, आपतित किरण है। ए बी आपतित किरण, ए बी, और ये जो है बी एफ परावर्तित किरण है। बी एफ कौन सा किरण है, परावर्तित किरण है। अब देखिए angle A B C, angle A B C की कौन सा कोण है, आपतन कोण। आपतन, आपतन कोण कैसे हुआ, ये देखिए आपतित किरण आई, दर्पण से परावर्तित यहाँ पे टकराई और टकरा के परावर्तन हुआ उसका, परावर्तित हुई, तो यहाँ पे जो कोण बना ये आपतन कोण हुआ, बीच में अभिलंब हो गया और इसके बीच में यहाँ पे क्या हो गया, ये परावर्तन कोण। तो परावर्तन कोण क्या हो जाएगा, C B F, angle C B F कौन सा कोण है, तो परावर्तन कोण है, परावर्तन कोण। जो जो मैं लिखवा रहा हूं आप इसे लिखते चलिए, आगे मैं इसको सॉल्व करके बताऊंगा आपको। एंगल सी बी एफ ये हो गया आपका परावर्तन कोण। एक कोण और बराबर हो रहा है, एंगल बी मतलब B angle C F, angle B C F भी है बराबर है। ये कैसे बराबर है, तो एकांतर कोण, एंगल बी सी एफ बराबर है। ये कैसे बराबर है, तो आप यहाँ लिख दीजिए एकांतर कोण। पहले यहाँ लिखिए किसके बराबर है भाई, एंगल बी सी एफ जो है ए बी सी के बराबर है, एंगल ए बी सी के, एंगल ए बी सी के। ये हो गया, दोनों आपस में बराबर है। तो कैसे बराबर है, तो ये आपको बताना पड़ेगा। एकांतर कोण। अब आगे एंगल ए बी सी बराबर है एंगल ए बी सी, मतलब ये एंगल, ये जो एंगल हमने दिखाया बराबर है इस एंगल के अकॉर्डिंग। तो एंगल सी बी एफ मतलब ये एंगल इस एंगल के बराबर है, एंगल सी बी एफ। तो कैसे बराबर है, तो परावर्तन के दूसरे नियम से, परावर्तन के दूसरे नियम से, जब परावर्तन का दूसरा नियम है कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, तो इसके आधार पर हम बता सकते हैं कि देखिए जी ये एंगल ये एंगल आपस में बराबर है। अब ध्यान दीजिए आगे, तो अभी हम आपको दिखा दिए दो कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर है, मतलब कि ये एंगल इस एंगल के बराबर है, फिर यही एंगल इस एंगल के बराबर है। क्यों, तो एकांतर कोण के आधार पर यहाँ पे लिख दिया। अब ये जो लाइन है ए बी लाइन है, ए बी लाइन, और आपका ये हो गया ए बी लाइन और ये हो गया सी पी लाइन, दोनों आपस में पैरेलल है। ए बी और सी पी दोनों आपस में पैरेलल हैं, इसलिए आप यहाँ पे आप कह सकते हैं कि angle A B C, angle A B C बराबर है एंगल बी सी एफ के, एंगल बी सी एफ के। और यहाँ पर आप लिख दीजिए कि एकांतर कोण के आधार पर एकांतर कोण हो गया, जो चीज़ यहाँ पे लिखे थे वही चीज़। अब देखिए एक बात को समझिएगा, एक त्रिभुज बन रहा है यहाँ पे, त्रिभुज क्या बन रहा है, तो बी सी एफ, ये बी सी एफ त्रिभुज बन रहा है, बी सी एफ त्रिभुज बन रहा है। तो ये जो त्रिभुज बन रहा है ये किस प्रकार का त्रिभुज होगा, त्रिभुज किस प्रकार का होगा, आप देखिए कैसे है, कौन सा त्रिभुज होगा, ये कोण इस कोण के बराबर है, ये कोण इस कोण के बराबर है, तो यानी कि जो कोण ये है वही कोण ये भी है और वही कोण ये भी है, ये आपस में तीनों कोण बराबर है। और मान लीजिए कि 50 डिग्री ये हुआ तो 50 डिग्री ये भी होगा एकांतर कोण के आधार पे, और ये भी 50 डिग्री होगा परावर्तन कोण के आधार पे।
बता रहा हूं कि कैसे ये बराबर है। ये 50 डिग्री होगा तो ये भी 50 डिग्री होगा और ये भी 50 डिग्री होगा, ये 50 डिग्री इस 50 डिग्री के बराबर होगा एकांतर कोण के आधार पे, क्योंकि ये ए बी लाइन और सी पी लाइन आपस में पैरेलल है, समानांतर है। अगर ये 50 डिग्री है तो ये भी 50 डिग्री है, तो ये परावर्तन के दूसरे नियम के आधार पर। तो देखिए ये कोण बराबर है और ये कोण बराबर है, तो इसके आधार पर, इस दोनों कोण को बराबर होने के आधार पर जो त्रिभुज हमारे पास है बी सी एफ में, तो बी एफ साइड, ये जो बी एफ जो साइड है बी एफ और ये सी एफ साइड है आपस में बराबर होगा, क्योंकि ये कोण और ये कोण दोनों आपस में बराबर है। तो जब दो कोण किसी त्रिभुज का, सॉरी सॉरी जब दो त्रि, दो, जब दो भुजा आपस में किसी त्रिभुज का बराबर होता है तो उसको समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। उसको कौन सा त्रिभुज कहते हैं? समद्विबाहु। यानी कि साइड आपका हो गया सी एफ बराबर बी एफ, सी एफ बराबर बी एफ। तो अब जब ये दो गो साइड आपस में बराबर हो गया, सी एफ बराबर हो गया बी एफ के, तो ये हमारा कह सकते हैं कि त्रिभुज बी सी एफ समद्विबाहु है। कौन सा है? समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। अब देखिए पी एफ बराबर है एफ सी के, पी एफ बराबर है एफ सी के, क्यों? क्योंकि एफ जो है मध्य बिंदु है। एफ क्या है? मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। मतलब कोई एक लाइन है, इस लाइन के बीचों बीच हम काट देंगे तो जितना ये होगा उतना ही ये होगा। तो यानी पी एफ और एफ सी आपस में बराबर हो गया। तो हम कह सकते हैं ना कि P C is equal to, मतलब पी सी जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो एक भाग ये एक भाग ये, तो हम कह सकते नहीं है कि two P F, P C is equal to two P F, P C is equal to हम क्या कह देंगे? Two P F. अब ध्यान दीजिए, अब आपको ये पी एफ, अब जो ये पी एफ है, पी एफ तो टू जो है पी एफ के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है तो दूसरी तरफ जाके क्या करेगा? डिवाइड करेगा। तो पी सी अपॉन में टू, पी सी अपॉन में टू। अब ये पी एफ जो है, ये पी एफ ये क्या है? स्मॉल एफ है, जिसको बोलते हैं फोकल लेंथ, फोकस दूरी। तो फोकस दूरी आपका पी से एफ के बीच का हो गया ये फोकस दूरी, पी से एफ के बीच का हो गया फोकस दूरी। और ये पी से सी को हम क्या बोलते हैं? पी से हम सी को क्या बोलते हैं? तो वक्रता त्रिज्या, जिसको हम कैपिटल आर से दिखाते हैं। तो F is equal to R by two, ये हो गया आपका प्रूव्ड। समझ में आ गया? बहुत ही सरल तरीके से मैंने इसको बताया। अगर कहीं दिक्कत हो तो आप बता सकते हैं, तो आप अपनी कॉपी में राइट डाउन कर लीजिए।